आज के चैप्टर का नेम है SADARANG ADARANG। सर्वत्र ख्याल का प्रचार होने से SADARANG ADARANG का नाम सर्वविदित है, क्योंकि उन लोगों ने अनेक छोटे बड़े ख्यालों की रचना की। ख्याल के साथ वे लोग भी अमर हो गए। SADARANG ADARANG उनका उपनाम था। वास्तव में उनका असली नाम कुछ और था। अदारंग का असली नाम फिरोज खां था और सदारंग का असली नाम नियामत खां था। अदारंग सदारंग के पुत्र थे। गायक तानसेन की पुत्री की दसवीं पीढ़ी सदारंग की थी। उनका पूरा उपनाम सदा रंगीले था। उनके गीतों में अधिकतर सदा रंगीले मोहम्मद शाह लिखा हुआ पाया जाता था। वे मोहम्मद शाह के दरबार में थे। उनको प्रसन्न करने के लिए अपने गीतों में उनका नाम डाल दिया करते थे। एक बार बादशाह के दिमाग में यह बात जम गई कि सारंगी के साथ नियामत खां की बीन भी बजे। उनकी यह इच्छा नियामत खां को सूचित कर दी गई। इसे सुनकर वे बड़े दुखी हुए और उनके वज़ीर से साफ साफ कह दिया कि सारंगी की संगति करना मेरी बेइज्जती है। मैं खानदानी बीनकार हूँ, कोई अताई नहीं हूँ। बादशाह की बात किसी प्रकार टाली नहीं जा सकती थी। एक ओर नियामत खां अपनी हठ पर अड़े रहे और दूसरी ओर बादशाह जो उसे दरबार में रखे हुए थे। वे अपनी आज्ञा की अवहेलना किसी भी प्रकार सहन नहीं कर सकते थे। अतः उसने सदारंग को अपने दरबार से निकाल दिया। कुछ समय तक सदारंग अज्ञात रहे। उनका मन सदा ख्याल के प्रचार में लगा रहता। अंत में सदारंग ने ख्याल को प्रचार में लाने के लिए एक नई तरकीब खोज निकाली। उन्होंने सोचा कि अगर गाने के शब्दों में बादशाह का नाम भी डाल दिया जाए तो ऐसे गीतों को सभी लोग पसंद करेंगे और गीत के साथ ख्याल शैली भी प्रचलित हो जाएगी। उसने ऐसा ही किया और उसे बड़ी सफलता मिली।
उसने अपने सभी रचित गीतों में सदा रंगीले मोहम्मदशाह शब्द डाल दिया। बादशाह भी ऐसे गीतों को बड़ी चाव से सुनते थे। उनके मन में बड़ी उत्कंठा हुई कि सदा रंगीले कौन हैं। कुछ समय पश्चात पता चला कि सदा रंगीले और कोई नहीं बल्कि नियामत खां ही हैं। तब बादशाह ने उनके पुराने अपराध को क्षमा कर दिया और पुनः आदरपूर्वक दरबार में रख लिया। दरबार के अन्य ध्रुपद गायक ख्याल को जनाना संगीत कहने लगे और उससे जलने लगे। कहा जाता है कि सदा रंगीले स्वयं तो ध्रुपद गाया करते थे, किंतु अपने शिष्यों को ख्याल ही सिखाते। उनके गीतों में श्रृंगारिकता और बादशाह की प्रशंसा पाई जाती है। उनके रचित गीत ख्याल होने के कारण पहले निम्न कोटि के समझे जाते थे, किंतु जैसे जैसे प्रचलित होते गए उनका महत्व बढ़ता गया।